C B I में मचा घमासान अब देश की सबसे बड़ी अदालत में पहुंच गया है और यहां पर छुट्टी पर भेजे गए डायरेक्टर को सीबीआई डायरेक्टर आलोक वर्मा और एक एन जी ओ द्वारा दाखिल याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हुई है। सीबीआई मामले में की गई सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने कहा कि वो इस मामले को देखेंगे। उन्होंने सी वी सी से अगले दो हफ्ते में अपनी जांच पूरी करने को कहा है। ये जांच सुप्रीम कोर्ट के जज ए के पटनायक की निगरानी में होगी। सी जे आई ने सुनवाई के दौरान कहा कि अंतरिम डायरेक्टर नागेश्वर राव की नियुक्ति पर कहा गया है कि वो कोई नीतिगत फैसला नहीं कर सकते, वो सिर्फ रूटीन कामकाज ही देखेंगे। उधर इस मामले को लेकर के कांग्रेस ने मोदी सरकार का घेराव करना शुरू कर दिया है। सीबीआई में मचे बवाल को लेकर के आज कांग्रेस ने देश भर में हल्ला बोल करने का ऐलान किया है। तयशुदा कार्यक्रम के तहत कांग्रेसी कार्यकर्ता राहुल गांधी की अगुवाई में दिल्ली स्थित सीबीआई मुख्यालय पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में क्या क्या हुआ है ये भी आपको बता देते हैं। सीबीआई मामले की सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने कहा कि वो इस मामले को देखेंगे और सी वी सी मामले में अपनी जांच अगले दो हफ्ते में पूरी करे, ये सुप्रीम कोर्ट कहते हुए नजर आ रहा है। जांच सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज ए के पटनायक की निगरानी में होगी, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है। देश हित में इस मामले को ज्यादा लंबा नहीं खींच सकते, सुप्रीम कोर्ट ये कहते हुए नजर आ रहा है। और इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को नोटिस भेजा है किस आधार पर आलोक वर्मा को छुट्टी पर भेजा गया, सुप्रीम कोर्ट ने जवाब भी तलब किया है। इस मामले में अब बारह नवंबर को अगली सुनवाई होगी जो कि काफी ज्यादा अहम रहने वाली है। अंतरिम डायरेक्टर नागेश्वर राव कोई नीतिगत फैसला नहीं कर सकते, सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश भी दिया है।